ध्वनिर्वर्णापदं वाक्यमित्यास्पदचतुष्टयम्। यस्याः सूक्ष्मादिभेदे वाग्देवीं तामुपास्महे।
मध्य प्रदेश भोज मुक्त विश्वविद्यालय का इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC प्रस्तुत करता है राजनीति शास्त्र विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम भारतीय राजनीतिक चिंतक Raja Ram Mohan Rai. ये कार्यक्रम BA राजनीति शास्त्र के द्वितीय वर्ष के विद्यार्थियों के लिए प्रथम प्रश्न पत्र की पहली इकाई पर आधारित है। इस कार्यक्रम के विषय विशेषज्ञ हैं Dr. Varsh Sagorkar. कार्यक्रम का ध्वनि मुद्रण, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया है अमर बहादुर यादव ने। साथियों, आइए सुनते हैं ध्वनि कार्यक्रम भारतीय राजनीतिक चिंतक Raja Ram Mohan Rai. अब प्रस्तुत है इसका पहला भाग।
नमस्कार साथियों, आज हम Raja Ram Mohan Rai के राजनैतिक विचारों के बारे में बात करेंगे और अगली जब चर्चा होगी तो हम उनके सामाजिक विचारों के बारे में बात करेंगे। Raja Ram Mohan Rai, जिन्हें भारतीय इतिहास में आधुनिक युग का जनक माना जाता है, उनका जन्म कलकत्ता, जिसे कि पश्चिमी बंगाल के अंतर्गत वो आता है, वहाँ एक गांव राधानगर के ब्राह्मण परिवार में 22 मई 1772 में हुआ था और उनकी प्रारंभिक शिक्षा बंगला भाषा में और संस्कृत भाषा में हुई। चूँकि वे बुद्धिमान थे, इसलिए उनके पिता ने उन्हें फारसी और अरबी भाषा का अध्ययन करने के लिए बाहर भेज दिया। चूँकि उनके पितामह कृष्णचंद्र बनर्जी बंगाल के नवाब की सेवा करते थे और उनकी सेवा से प्रसन्न होकर उन्हें राय उपाधि से सम्मानित किया गया, तब से Raja Ram Mohan Rai इस नाम से इन्हें जाना जाने लगा। हालांकि उन्होंने अरबी, फारसी भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया, और कुरान, अरस्तु के ग्रंथ, बहुत सारे ग्रंथों के अनुवादों का अध्ययन किया और उन्होंने सूफी दर्शन का भी गहन ज्ञान प्राप्त किया और धीरे-धीरे कर्मकांड और मूर्ति पूजा के वे कटु आलोचक हो गए और इसके कारण उनके माता-पिता उनसे रुष्ट हो गए और उन्होंने उनसे संबंध तोड़ लिए, जिसके कारण राजा राम मोहन ने गृह का त्याग कर दिया और ज्ञान की खोज में हिमालय की ओर निकल पड़े और वे तिब्बत पहुंचे। वहां लामाओं के संपर्क में आकर उन्होंने बौद्ध धर्म के नाम पर प्रचलित कर्मकांडों, आडंबरों और अंधविश्वासों को देखकर कटु आलोचना की, जिसके कारण उन्हें लामाओं के क्रोध का शिकार होना पड़ा। फिर आगे जब वे तिब्बत से आगे बढ़े तो हिमालय में उनकी भेंट साधु संतों से हुई और इन्हीं साधु संतों के सत्संग में एक ईश्वर या एकेश्वरवाद के प्रति उनकी निष्ठा उत्पन्न हुई। और जब एकेश्वरवाद की जिज्ञासा को, उसकी गूढ़ को जानने के लिए जब उनकी इच्छा प्रबल हो गई तो उन्होंने बनारस और काशी की ओर प्रस्थान किया और वहां पर उपनिषदों का ज्ञान प्राप्त करके धीरे-धीरे एकेश्वरवाद में उनकी आस्था दृढ़ होती गई और धीरे-धीरे उन्हें एक ईश्वर का बोध होने लगा और उन्हें ये समझ में आया कि ईश्वर एक है और सभी धर्मों में विद्यमान है और एक ही सत्य है कि ईश्वर एक है। बाद में उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की सेवा में अपने समय व्यतीत किया और 1807 में रंगपुर के जिलाधीश जॉन डिग्बी के दीवान बने और वह सानिध्य उनके लिए काफी लाभकारी सिद्ध हुआ। उनके साथ रहने से उन्हें अंग्रेजी भाषा और धार्मिक साहित्य का ज्ञान प्राप्त हुआ। पश्चिम के उदारवादी विचारों से वे प्रभावित हुए और उन्होंने जैन और तांत्रिक साहित्य का अध्ययन भी प्राप्त किया। और चूंकि सभी धर्मों का प्रभाव राजा राम मोहन राय के ऊपर पड़ा, इसलिए आडंबर, कर्मकांड, पाखंड और अंधविश्वासों का उन्होंने परित्याग कर दिया और राजा राम मोहन राय एक उदारवादी, एकेश्वरवादी, अध्यात्मवादी धर्म में आस्था रखने लगे और इसके प्रचार प्रसार हेतु इन्होंने धर्म और दर्शन के विद्वानों से विचार विमर्श किया और 1815 में एक आत्मीय सभा का निर्माण किया या स्थापना की और बाद में 1828 में ब्राह्मण समाज की स्थापना की। चूँकि ये एक कुशल प्रशासक थे, कूटनीतिज्ञ थे और ईस्ट इंडिया कंपनी में दूत के रूप में उन्होंने भूटान की यात्रा भी की थी, दूत भी थे और दीवान भी थे और इन्हें बहुत सारी उपाधियों से सम्मानित किया गया और बहुत सारे समस्याओं का इन्होंने समाधान किया। चूँकि इंग्लैंड में जब बादशाह ने उन्हें अपना दूत बनाकर इंग्लैंड भेजा और वहां से जब वो लौट कर आए और उनकी सफलता को देखकर उन्हें राजा की उपाधि से सुशोभित किया, तब से राम मोहन अपने नाम के आगे राजा और नवाबों के द्वारा दी गई उपाधि राय से जाने जाने लगे। इसके अलावा 1832 में इंग्लैंड में राजा राम मोहन राय ने भारत की राजस्व और न्याय प्रणाली पर विचार करने वाली ब्रिटिश लोकसभा की प्रमर समिति के सम्मुख इस आंदोलन के विरुद्ध जोरदार पैरवी की और सती प्रथा उन्मूलन के विरुद्ध भी भारत में रूढ़िवादियों द्वारा जो चलाया जा रहा था उसकी भी पैरवी की और इस पैरवी का यह परिणाम निकला कि सती प्रथा के उन्मूलन के विरुद्ध की गई अपील निरस्त हो गई और राजा राम मोहन राय इंग्लैंड से कुछ समय के लिए फ्रांस चले गए, लेकिन वे बीमार हो गए और पुनः इंग्लैंड लौट कर आए और 27 दिसंबर 1833 में उनका देहांत हो गया। चूँकि हम राजनैतिक विचारों के बारे में ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं तो हमें ये जानना आवश्यक है कि राजा राम मोहन राय, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले या सुरेंद्र नाथ बनर्जी जैसे राजनेताओं की तरह कोई प्रत्यक्ष नेता नहीं थे, लेकिन फिर भी उनकी देश विदेश की राजनीति में गहरी दिलचस्पी थी और विशेष रूप से उन्हें ब्रिटिश राजनीति का अच्छा ज्ञान था। इसी आधार पर उन्होंने भारत में सामाजिक राजनैतिक चेतना को जागृत करने के लिए प्रयास किया और इसीलिए उन्हें नव भारत का संदेशवाहक भी कहा जाता है और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने उन्हें भारत में संवैधानिक आंदोलन के जनक के रूप में स्वीकार किया। राजनैतिक दृष्टि से राजा राम मोहन राय ने समय समय पर जो राजनैतिक विचार प्रकट किए, हम उन्हीं राजनैतिक चिंतन के बारे में आज ज्ञान प्राप्त करेंगे।
अब स्वतंत्रता संबंधी उनकी क्या विचारधारा है? तो Raja Ram Mohan Roy, John Locke, Grotius, Thomas Paine जैसे व्यक्तिवादी विचारकों के अनुसार व्यक्ति के जीवन में स्वतंत्रता, संपत्ति संबंधी प्राकृतिक अधिकारों में विश्वास रखते थे, लेकिन वे उसे समाज निरपेक्ष नहीं मानते थे। उनका मत था कि ये सब प्राकृतिक होते हुए भी राज्य को व्यक्ति और समाज के हित ध्यान में रखते हुए आवश्यक होने पर नियमन करने और व्यक्ति तथा सामाजिक हित संवर्धन करने हेतु हस्तक्षेप करना चाहिए। अर्थात व्यक्तियों के हित में वो राज्य के हस्तक्षेप को उचित मानते थे। Raja Ram Mohan Rai ने प्रत्यक्ष रूप से भारतीयों के लिए ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता की मांग नहीं की, लेकिन समय-समय पर उनके द्वारा की गई शासन प्रशासन सुधारों की मांग और अप्रत्यक्ष मांग हमें स्पष्ट दृष्टिगोचर होती है। जब वे सन 1831 में इंग्लैंड गए और उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सम्मुख जो मत प्रस्तुत किया, वह इसका एक सशक्त उदाहरण है। और मत पत्र के द्वारा उन्होंने मांग की कि भारत में निष्पक्ष न्याय प्रदान करने के लिए भारत में जूरी प्रथा का प्रारंभ किया जाए और न्यायाधीश और मजिस्ट्रेट को पद पृथक दिए जाएं और न्यायालयों की कार्यवाही जनता के सम्मुख खुली हो, उच्च पदों पर अधिकाधिक भारतीयों को नियुक्त किया जाए, पंचायतों को पुनर्स्थापित किया जाए और भारतीय परंपराओं के अनुकूल जनमत पर आधारित विधि निर्माण का कार्य किया जाए और कुछ विषयों में भारत सरकार को ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण से मुक्त रखा जाए। ये बात, ये मांग पत्र यह स्पष्ट करता है या यह सिद्ध करता है कि Raja Ram Mohan Rai ने ब्रिटिश शासन से भारत की मुक्ति का प्रत्यक्ष समर्थन नहीं किया, लेकिन वे इस पक्ष में अवश्य थे कि ब्रिटिश शासन के रहते हुए भी उसका संचालन अधिकतम सीमा तक भारतीय परिस्थितियों और परंपराओं के अनुसार बनाए गए कानूनों के अनुसार हो, ताकि उसमें अधिक से अधिक भारतीयों की भागीदारी हो सके।
और ब्रिटिश शासन को वे बड़े ही प्रशंसात्मक दृष्टि से देखते थे। विश्व में चलने वाले अनेक स्वतंत्रता आंदोलनों को हम जहां समर्थन करते हुए देखते हैं, वहां हमें भारतीयों को स्वतंत्रता का अपहरण कर उन्हें दासता की बेड़ियों में बांधने वाले ब्रिटिश शासन के पक्ष में हमें Raja Ram Mohan Rai दिखाई देते हैं। इस विरोधाभास का प्रमुख कारण ये था कि उस समय की तत्कालीन स्थिति में भारतीयों में राजनीतिक चेतना का अभाव था। ऐसी स्थिति में भारत के लिए स्वतंत्रता की मांग करना उचित नहीं था, क्योंकि ये व्यवहारिक दृष्टि से बहुत अधिक कठिन था। तो ये बहुत सारे ऐसे उन्होंने काम किए, इसीलिए उन्हें भारत के संदेशवाहक के रूप में जाना जा सकता है। तो हम यही कह सकते हैं कि स्वराज्य की चेतना को जागृत करने की दृष्टि से उनका योगदान प्रत्यक्ष नहीं अपितु परोक्ष रूप में था, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता का समर्थन नहीं करते हुए भी भारतीयों में राजनीतिक जागृति के जो प्रयास किए, उसी के कारण भारत की स्वतंत्रता का मार्ग प्रशस्त हुआ। दूसरा उनका जो राजनीतिक विचार है वो है प्रेस की स्वतंत्रता का समर्थन। प्रेस की स्वतंत्रता का समर्थन करने वालों में पहले व्यक्ति Raja Ram Mohan Rai थे। वे एक पत्रकार थे और उन्होंने अपने संपादन में बांग्ला भाषा में संवाद कौमुदी तथा फारसी में मिरात अल अखबार का प्रकाशन किया था और इसलिए वे समझते थे, जानते थे कि प्रेस की स्वतंत्रता का क्या महत्व होता है और भारत में प्रेस का विकास करने में वे ब्रिटिश सरकार को हानिप्रद मानते थे और इसीलिए उन्होंने सपरिषद गवर्नर जनरल से लाइसेंस लिए बिना भी कोई समाचार पत्र और पत्रिका प्रकाशित नहीं की। उस समय उनसे लाइसेंस लिए बिना कोई भी समाचार पत्र प्रकाशित नहीं किया जा सकता था और Raja Ram Mohan Rai ने अपने साथियों के साथ मिलकर इस निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय के सम्मुख एक प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किया। इस प्रार्थना पत्र में प्रेस की स्वतंत्रता की जोरदार अपील की गई थी, लेकिन ब्रिटिश हितों को ध्यान में रखते हुए इस अपील पर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा।
कोई निर्णय नहीं दिया गया, अर्थात इसे निरस्त कर दिया गया। लेकिन उन्होंने अपने प्रयास जारी रखे, प्रीवी काउंसिल में अपील की और वहां पे भी उसे रद्द कर दिया गया। और ये मानते थे Raja Ram Mohan Rai कि प्रेस की स्वतंत्रता शासक और शासित दोनों के लिए लाभकारी है। शासन के लिए इसलिए हितकर है कि जितनी भी नीतियां हैं, कार्यक्रम हैं, उसके संबंध में जनता की क्या प्रतिक्रिया है यह शासन को ज्ञात होता है। और प्रेस की स्वतंत्रता प्रतिबंधित होने पर शासकों के अन्यायपूर्ण कार्यों और गलत निर्णयों के प्रति उनका ध्यान आकृष्ट नहीं हो पाता। और दूसरी तरफ प्रेस की स्वतंत्रता जनता के लिए इसलिए हितकर है कि इससे जन सामान्य में ज्ञान का विकास होता है और उसका उपयोग करके हम अपना मानसिक विकास करके लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। आज भी देखिए कि प्रेस स्वतंत्र है और इसीलिए हम प्रेस की स्वतंत्रता के कारण विभिन्न विचार, विभिन्न चीजें पढ़ पा रहे हैं और अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर है। इसी बात के लिए Raja Ram Mohan Rai ने लड़ाई की। हालांकि उनको इस कारण शासन से कोई सहयोग नहीं मिला, सफलता नहीं मिली, लेकिन फिर भी वे स्वतंत्रता के पक्ष में थे और ऐसी स्वतंत्रता के पक्ष में थे जो कि बेलगाम ना हो, मतलब इसका प्रयोग केवल सुशासन के लिए किया जाए, बल्कि इसका प्रयोग सरकार के विरुद्ध विषवमन करने या उसको अस्थिर करने या उसको अव्यवस्थित करने के लिए किया जाए, इसके वे समर्थक नहीं थे। अर्थात प्रेस के सकारात्मक रुख से वे परिचित थे, उसके विध्वंसकारी रुख से वे सहमत नहीं थे। अब न्याय व्यवस्था के संबंध में उनके क्या विचार हैं? सामाजिक जीवन में या भारत में जितनी भी न्यायिक व्यवस्था है उसमें वे सुधार करना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने कुछ महत्वपूर्ण सुझाव भी प्रस्तुत किए और उन्होंने एक पुस्तक लिखी, भारत की राजस्व एवं न्यायिक व्यवस्था की व्याख्या, और उसमें न्यायिक सुधारों के बारे में बताया और अपने इस विचार को बोर्ड ऑफ कंट्रोल 1931 में उन्होंने वहां रखा और बहुत सारे उपशीर्षकों के अंतर्गत उसका उन्होंने वर्णन किया। सबसे पहले उन्होंने न्यायिक समानता का समर्थन किया।
Raja Ram Mohan Roy भारत में प्रचलित न्याय की पंचायती प्रणाली से प्रेरित होकर बोर्ड के सम्मुख ये सुझाव दिया कि भारत में अगर निष्पक्ष न्याय लागू करना है या देना है तो ब्रिटिश राज्य के अंतर्गत जूरी प्रणाली को प्रारंभ किया जाए। जूरी में ऐसे व्यक्तियों को नियुक्त किया जाए जिन्हें देश के कानूनों की पर्याप्त जानकारी हो। इस दृष्टि से सेवानिवृत्त न्यायाधीश या अवकाश प्राप्त हो चुके वकीलों को इसमें जूरी के रूप में नियुक्त किया जाए। और इसी के फलस्वरूप अठारह में जूरी अधिनियम पारित किया गया, लेकिन जूरी व्यवस्था के प्रभावी होने के साथ साथ इनके द्वारा न्यायिक क्षेत्र में धर्मगत भेदभाव को भी उत्पन्न कर दिया था, क्योंकि इस जूरी प्रथा के द्वारा यह व्यवस्था की गई थी, जब न्यायालय किसी ईसाई पर अभियोग की सुनवाई कर रहा हो तब हिंदू और मुसलमान जूरी के रूप में काम नहीं करेंगे। इस कारण Raja Ram Mohan Rai इस व्यवस्था से बड़े ही दुखी हो गए, असंतुष्ट हो गए और उन्होंने इसके विरुद्ध शासन को एक याचिका दी और उन्होंने बताया कि न्याय में धर्म का प्रयोग अनुचित है और धर्म आधारित जूरी व्यवस्था द्वारा स्थापित इस भेदभावपूर्ण व्यवस्था को तुरंत समाप्त किया जाए। इस प्रकार उन्होंने न्यायिक क्षेत्र में न्यायिक समानता के सिद्धांत का समर्थन किया। फिर दूसरा जो उन्होंने इस बारे में बात की वो है न्याय हेतु सामान्य भाषा की मांग। Raja Ram Mohan Rai के अनुसार जनता के द्वारा न्याय की प्राप्ति में एक बहुत बड़ी बाधा भाषा थी। उनकी मान्यता थी कि न्याय की सुलभ प्राप्ति की दृष्टि से ऐसी भाषा का प्रयोग किया जाना चाहिए जिसमें न्यायिक अधिकारी और जनता दोनों ही बोल सके और उसे समझ सके। इसलिए क्योंकि यहाँ पर समाचार पत्रों का, पत्रिकाओं का अभाव है और जिसमें न्यायालयों द्वारा प्रदत्त नियमों को प्रकाशित नहीं किया जा सकता, फलतः आम जनता और वकील दोनों ही न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णयों से अपरिचित रहते हैं और आगे आने वाले किसी भी फैसले में दृष्टांत के रूप में वो फैसलों का उपयोग नहीं कर पाते और उसके लाभ से दोनों ही पक्ष वंचित रहते हैं। इसलिए भाषा ऐसी होनी चाहिए जो दोनों समझ सके और निर्णयों का प्रकाशन किया जाना चाहिए। फिर प्रशासन और राजस्व के संबंध में उनका मत था कि भारत में प्रशासनिक व्यवस्था में सुधारों की आवश्यकता बहुत अधिक है और इन पदों पर भारतीयों को नियुक्त किया जाना चाहिए। उनकी यह मान्यता थी कि उत्तरदायित्वपूर्ण प्रशासनिक पदों पर परिपक्व बुद्धि के व्यक्तियों को ही नियुक्त किया जाना चाहिए और नियुक्त होने वाले व्यक्ति की आयु कम से कम बाईस वर्ष होनी चाहिए। साथ ही भारत की राजस्व व्यवस्था में परिवर्तन करने पर भी उन्होंने जोर दिया, क्योंकि वे भारतीय किसानों की आर्थिक दशा को सुधारना चाहते थे और इस हेतु उन्होंने लगान में कमी करने का सुझाव दिया, स्थायी भू प्रबंध व्यवस्था को कायम करने पर जोर दिया और भारी भरकम राजस्व विभाग के व्यय को कम करने पर भी जोर दिया कि वहां पर काम करने वाले व्यक्तियों का वेतन बढ़ता है, व्यक्ति बढ़ते हैं तो इसका भार भारतीय किसानों के ऊपर पड़ता है और इसके कारण उनकी स्थिति दिन पर दिन कमजोर होती जाती है। इसलिए उनकी स्थिति को सुधारने के लिए उनके वेतन में कटौती की जाए और लगान में कमी की जाए। फिर कानून के ऊपर Raja Ram Mohan Rai ने बताया, जितनी भी सामाजिक परंपराएं हैं, मान्यताएं हैं और रीति रिवाज है, वो कानून का एक अनिवार्य आधार है। इस दृष्टि से उनकी यह मान्यता थी कि कानून का आधार आज नहीं बल्कि सदियों से, कालांतर से चला आ रहा है और ये कालांतर से बहुत सारी विधियां हैं, परंपराएं हैं, रीति रिवाज है। जब वो सार्वजनिक हो जाते हैं तो वो कानून का रूप धारण कर लेते हैं। इसलिए जितने भी सामाजिक रूप से परंपराएं हैं या रीति रिवाज है, उनको अगर संप्रभु के द्वारा मान्य कर लिया जाता है तो वो विधि का रूप धारण कर लेते हैं। जनहित को ध्यान में रखकर संप्रभु द्वारा, संप्रभु मीन्स राजा, उसमें आवश्यक परिवर्तन किए जा सकते हैं, लेकिन स्वेच्छाचारितापूर्ण तरीके से उसमें परिवर्तन करने के वे पक्ष में नहीं थे। यदि प्रचलित विधि तार्किक और लोक कल्याणकारी है तो उसमें परिवर्तन नहीं होना चाहिए, बल्कि अन्यायपूर्ण और जन हानिकारक हो गई है तो उसमें परिवर्तन करना वांछनीय है।
वे मानते थे कि सामाजिक परंपराओं और मान्यताओं को इस प्रकार के कानून का आधार मानकर भी उसे अनिवार्य रूप से जनता के हित में कानूनों का रूप प्रदान कर देना चाहिए। साथ ही उनका यह विचार था कि जब तक कानून कानून का रूप लिए हुए है, उसका रूप चाहे नैतिक हो, अनैतिक हो, कैसा भी हो, पालन किया जाना चाहिए। अर्थात वो ये कहना चाहते थे कि जो भी कानून बना है, चाहे वो नैतिक हो, अनैतिक हो, लेकिन अगर कानून है और शासन के द्वारा लागू है तो सभी लोगों को उसका पालन करना अनिवार्य है। वे भारत के लिए एक अपराध विधि संहिता निर्मित किए जाने के पक्ष में थे, ताकि अपराध क्या है, किस प्रकार के हैं, कौन-कौन से हैं, इसकी स्पष्ट व्याख्या हो सके। यह संहिता स्पष्ट, सरल और जन कल्याणकारी स्वरूप धारण किए हुए होनी चाहिए और राजा की स्वेच्छाचारिता पर नियंत्रण रखने के लिए वे शक्ति पृथक्करण, नियंत्रण और संतुलन के सिद्धांत के भी समर्थक थे। आज के भारतीय संविधान में शक्ति पृथक्करण, नियंत्रण और संतुलन को बहुत अधिक महत्व दिया गया है और इन्हीं के नियमों का पालन किया गया है। यद्यपि राजा राम मोहन राय पूर्णतः मानवतावादी थे, अंतर्राष्ट्रीयतावादी थे, लेकिन वे मानवतावादी निष्ठा के कारण ही उनके मित्र तथा उपयोगितावाद के समर्थक जेरेमी बेंथम ने उन्हें मानव जाति की सेवा में समर्पित अपना मित्र और घनिष्ठ सहयोगी घोषित किया था। कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने भी 19वीं शताब्दी का अंतर्राष्ट्रीय ख्याति का प्रथम भारतीय कहकर उनको संबोधित किया था। राजा राम मोहन राय का सार्वभौम मानवतावादी सहयोग, सद्भाव, सहिष्णुता और बंधुत्व में गहरा विश्वास था और इसी आधार पर वे विश्व समाज की रचना के समर्थक थे। राजा राम मोहन राय संपूर्ण मानव जाति की आध्यात्मिक एकता पर विश्वास रखते थे और इसी आधार पर विश्वव्यापी सार्वभौम धर्म की स्थापना की कल्पना करते थे।
उनके मानवतावाद और अंतर्राष्ट्रीयतावाद का परिचय हमें उस पत्र से मिलता है जो उन्होंने फ्रेंच विदेश मंत्री को उस देश के विदेशियों पर लगाए जाने वाले प्रतिबंधों के विरोध स्वरूप लिखा था और उसके कुछ अंश इस प्रकार है कि अब यह सबको मान्य है कि केवल धर्म से ही नहीं, वरन सहज बुद्धि और वैज्ञानिक अनुसंधान के शुद्ध निष्कर्षों से यह नतीजा निकलता है कि संपूर्ण मानव समाज एक परिवार है। उसकी विभिन्न जातियां अथवा बिरादरियां उनकी अनेक शाखाएं हैं। अतः सब देशों के प्रबुद्ध मनुष्य हर प्रकार से यथासंभव मानव संपर्क को बढ़ाने और फैलाने तथा उसमें जो भी रुकावट या व्यवधान हो उसे दूर करने की इच्छा रखते हैं, ताकि समस्त मानव जाति के पारस्परिक कल्याण और प्रगति में वृद्धि हो सके। Raja Ram Mohan Rai के इसी मानवतावादी दृष्टिकोण के कारण तात्कालिक वाद विवादों को एक ऐसे उच्च स्तर पर उन्होंने स्थापित कर सके या उन्होंने स्थापित किया जहां व्यक्तिगत कटुता और वैमनस्य का कोई स्थान नहीं था। उन्होंने अपनी अंतर्राष्ट्रीय अवधारणा में विश्वास के कारण एक ईश्वर की उपासना पर आधारित समस्त धार्मिक समुदायों की एकता पर बल दिया और इस प्रकार उस उदारवादी धार्मिक आध्यात्मिक परंपरा को आगे ले जाने में समर्थ हुए जिसे हमारे देश के कबीरदास, नानक, तुकाराम जैसे महान संतों ने मनुष्य मनुष्य की समानता पर जोर देते हुए इसे प्रतिस्थापित या विकसित किया। इस प्रकार Raja Ram Mohan Rai धार्मिक विश्ववाद या सार्वभौमवाद के ऐसे समर्थक थे जो मानव जाति को एक परिवार मानते थे, जिसके विभिन्न राष्ट्र और उसमें निवास करने वाली विभिन्न जातियां एक समुदाय के रूप में शामिल थी। आज हमें इसी तरह के विचार की आवश्यकता है। ऐसा हम कह सकते हैं कि Raja Ram Mohan Rai विशुद्ध रूप से भारतीय संस्कृति के उस सिद्धांत से या उस सिद्धांत के समर्थक थे जिसे हम वसुधैव कुटुंबकम अर्थात सारी पृथ्वी एक परिवार के समान है के नाम से जानते हैं। इस आधार पर उन्होंने एक ऐसे विश्व धर्म की कल्पना की जो मनुष्य मनुष्य के मध्य व्याप्त मतभेदों को समाप्त कर, घृणा का नाश कर, उसमें एकता, प्रेम, सहयोग और सद्भाव के बीच अंकुरित कर सके। राय के चिंतन में व्याप्त इसी समन्वयवादी, उदारवादी पक्ष की ओर संकेत करते हुए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन के प्रवर्तक विपिन चंद्र पाल ने कहा था कि समष्टि एवं व्यक्ति, ईश्वर एवं मनुष्य, मानवता और राष्ट्रीयता, समुदायवाद और व्यक्तिवाद के मध्य तादात्म्य Raja Ram Mohan Rai के चिंतन का केंद्रीय बिंदु है। अर्थात उन्होंने भारतीय होने के नाते समस्त भारतीयों में जो भेदभाव की भावना थी उसको दूर करने के लिए कोशिश की, प्रयत्न किया। एक ईश्वर के स्थापना पे या एक ईश्वर के मानने पर जोर दिया। इस तरह उन्होंने बहुत सारे विषयों पर अपने विचार व्यक्त किए। तो ये तो हमने Raja Ram Mohan Rai का परिचय प्राप्त किया। हमने आपको बताया कैसे उन्हें उपाधि मिली, कैसे वे अंधविश्वासों से अलग होकर उन्होंने एक धर्म की खोज की ओर अपना मार्ग अग्रसर किया और उनके कौन-कौन से राजनीतिक विचार थे। जिस प्रकार उन्होंने राजनीतिक विचारों को आप तक फैलाया है, उसी प्रकार समाज में बहुत सारे सुधार करके अपने सामाजिक विचारों का भी उन्होंने प्रसार किया है। तो जब हम अगली चर्चा करेंगे तब हम Raja Ram Mohan Rai के सामाजिक विचारों से आपका परिचय कराएँगे कि समाज में कौन सी कुरीतियां थी और उन्होंने किस प्रकार से उन कुरीतियों को दूर करने का प्रयास किया। धन्यवाद। नमस्कार।
अभी आप सुन रहे थे राजनीति शास्त्र विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम भारतीय राजनीतिक चिंतक Raja Ram Mohan Rai. अभी आपने इसका पहला भाग सुना। इस कार्यक्रम के विषय विशेषज्ञ एवं वार्ताकार थे Dr. Varsh Sagorkar, उद्घोषक थे मुकेश विश्वकर्मा। इस कार्यक्रम का संपादन और प्रस्तुतिकरण किया अमर बहादुर यादव ने। यह कार्यक्रम मध्य प्रदेश भोज मुक्त विश्वविद्यालय के इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC द्वारा निर्मित किया गया।